हेलो एवरीवन, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। सभी बच्चों को कैसे हो आप सभी? तो सबसे पहला काम, इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जय हिंद कमेंट कर दीजिएगा और सभी बच्चे इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बच्चे NDA 2 2022 के, जो NDA 2 2022 हमारा होने वाला है उसकी age limit हमारी क्या रहेगी और exam date कब है, notification कब आएगा, तो वो सारी चीज़ें हम लोग आज की इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। age limit का बहुत बड़ा रोल होता है, जो हमारा age criteria होता है नेशनल डिफेंस एकेडमी के लिए, एनडीए के लिए बहुत ही बड़ा रोल है उसका, क्योंकि अब एज से अगर बाहर हो जाओगे, ओवर एज हो जाओगे तो आप वो एग्जाम नहीं दे सकते हैं। तो इसलिए आपको पता होना चाहिए कि NDA 2 2022 की age criteria इस बार क्या रहने वाला है। ठीक है बच्चे, तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं notification की कि notification हमारा कब आने वाला है और exam date हमारी क्या है। देखिए यूपीएससी एक साल पहले ही अपना कैलेंडर जो है अपडेट कर देती है एडवांस के अंदर ही। तो 2022 अभी notification की अगर हम बात करें तो notification हमारा 18/5/2022 को इसका notification आने वाला है और जो लास्ट डेट है एग्जाम मतलब form फिल करने की वो 16/6/2022 है। और एग्जाम की डेट की अगर हम बात करें तो एग्जाम हमारे पास है 4/9/2022 को, सितंबर में एग्जाम है, 4 सितंबर को एग्जाम है, तो 4/9/2022 को आपका एग्जाम है। ठीक है बच्चे, तो ये exam date है और ये हमारी notification डेट है। इस डेट को हमारा notification मतलब एनडीए का जो notification है, नेशनल डिफेंस एकेडमी का जो notification है वो इस डेट को आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट हम बात करें अगर age criteria की, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है age criteria की अगर हम बात करें कि age criteria इस बार NDA 2 के अंदर क्या रहने वाला है। ठीक है बच्चे, तो NDA 2 2022 में अगर हम age criteria की बात करें तो इसका age criteria रहने वाला है दो जनवरी, 2 जनवरी 2004 से हमारे पास 1 जनवरी 2007। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ, अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ 2 जनवरी 2004 और 1 जनवरी 2007 के बीच में आती है, या ये दोनों डेट भी इसमें इंक्लूड रहती है, अगर आपका डेट ऑफ बर्थ 2 जनवरी 2004 को है तब भी आप एलिजिबल हैं, 1 जनवरी 2007 को अगर आपका डेट ऑफ बर्थ है तब भी आप एलिजिबल हैं, और इन दोनों डेट के बीच में अगर आपका डेट ऑफ बर्थ आता है तब भी आप एलिजिबल हैं, अदरवाइज आप एलिजिबल नहीं हैं। अगर आपका जन्म 1 जनवरी 2004 को भी है तब भी आप एलिजिबल नहीं है, मैं पहले ही बोल रहा हूं। काफी बच्चों को डाउट रहता है कि अगर 1 जनवरी 2004 है तो क्या मैं एलिजिबल हूं, तो आप एलिजिबल नहीं है। ये क्राइटेरिया है NDA 2 2022 का। ठीक है बच्चे, एंड अगर हम बात करें qualification की, qualification की तो आपको पता है ट्वेल्थ अपीयरिंग स्टूडेंट भी इस एग्जाम के लिए एलिजिबल होता है। तो अगर आप ट्वेल्थ के अंदर हैं ठीक है, तब भी आप इस एग्जाम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और ट्वेल्थ पास आउट भी इस एग्जाम के लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं। और कोई भी स्ट्रीम से हो आप एनडीए का एग्जाम दे सकते हैं। बस ये होता है कि एयरफोर्स के लिए और नेवी के लिए, उसके लिए आपको फिजिक्स और मैथ चाहिए। आर्मी के लिए अगर आप आर्ट्स, आर्ट से हैं या कॉमर्स से हैं तब भी आप एनडीए का एग्जाम दे सकते हैं, नेशनल डिफेंस एकेडमी का एग्जाम दे सकते हैं। क्लियर? कोई भी डाउट हो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं। आपको अगर कुछ भी डाउट हो तो आप कमेंट जरूर कीजिएगा और पूरी कोशिश रहेगी आपका डाउट क्लियर करने की। ठीक है, आपका जो भी डाउट हो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। एंड वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और काफ़ी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो से मिली होगी। जो आपका age criteria को लेकर जो डाउट है वो क्लियर हो गया होगा। ठीक है, तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।